हे दोस्तों, welcome to study IAS. और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ बात करने वाला हूं BIMSTEC के बारे में। BIMSTEC दोस्तों Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सात देश हैं इनके बीच में हमें देखने को मिलता है। Bangladesh हो गया, Sri Lanka, India, Nepal, Bhutan, Thailand और Myanmar. तो ये सब आप कह सकते हैं जो छह देश हैं इनका आप कह सकते हैं समूह है, जिसे हम लोग BIMSTEC के नाम से जानते हैं। तो आज की वीडियो में मैं इसी के बारे में सारी बातें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा ध्यान से, कहीं पर कोई अगर आप लोग को डाउट वगैरह होता है तो उसको ज़रूर मुझसे पूछ लीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, इस बार Unacademy की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही, काफ़ी सारे टॉपर्स हैं जो कि Unacademy से देखने को मिले हैं। पंद्रह जून से नए बैचेज स्टार्ट हैं अपकमिंग ईयर के। और दोस्तों आप लोग यहाँ पे बेनिफिट ले सकते हैं हमारा कोड यूज़ करके सी एस सी एश्योर का। ज़ीरो परसेंट की ई एम आई भी अवेलेबल है और आप लोगों के लिए डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशन भी अवेलेबल हैं। मेंस का दोस्तों मेंटरशिप प्रोग्राम है दो हज़ार बाईस वाले बच्चों के लिए, वो भी आप कह सकते हैं इसका बेनिफिट ले पाएंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे UPSC CSE का GS Combat जो है Gamified लाइव स्कॉलरशिप, ये देखने को मिलेगा आपको बारह जून को सुबह ग्यारह बजे, जहाँ पे आप हमारा जो कोड है STUDY IAS को यूज़ करके एनरोल कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों छः तारीख को छः जून को यहाँ पे पच्चीस साल पूरे हो गए। 1997 के Bangkok Declaration में लॉन्च हुआ आपका BIMSTEC. ओके, उसके हिसाब से ही आप लोग कह सकते हैं अब कि इसके जो पच्चीस साल हैं ये पूरे हो गए हैं। जिस टाइम पे आप कह सकते हैं ये बना था उस टाइम पे आपके Bangladesh, India, Sri Lanka और Thailand थे। और उस टाइम पे जो इसका नाम था दोस्तों वो था BIST-EC. ओके, और तीन कंट्री हैं दोस्तों, Nepal, Bhutan, Myanmar, इन्होंने बाद में ज्वाइन करा था। और उसके बाद आप कह सकते हैं ये बना Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. तो ये बातें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। अब देखिए इसकी कुछ की अचीवमेंट हैं, और वो अचीवमेंट दोस्तों ऐसी हैं कि इन्होंने यहाँ पे प्रायोरिटाइज करा है सेक्टर्स ऑफ cooperation, जिससे कि रिड्यूस हो गया दोस्तों अनवाइडली का 14 to the more manageable 7। हर एक मेंबर जो है दोस्तों स्टेट सर्व करता है एज अ लीड कंट्री अपने ही असाइंड सेक्टर के अंदर। और दोस्तों साथ ही साथ इसने यहाँ पे स्ट्रेंथन करा है Secretariat, ऑल दो यहाँ पे काफ़ी सारे मेंबर हैं जिन्होंने एक्सटेंड करा है अपना एडिक्वेट पर्सनल सपोर्ट को भी। जो ग्रुपिंग है दोस्तों उसे यहाँ पे रजिस्टर करा गया है progress in combating terrorism, foreign security cooperation, creating mechanism and practices for better management, humanitarian assistance और disaster relief. मतलब कि दोस्तों आप कह सकते हैं ये जितने भी सात देश हैं, अगर यहाँ कोई प्रॉब्लम होती है तो ये सातों सात जो देश हैं वो साथ में मिलकर काम करते हैं।
अगर दोस्तों हम लोग चैलेंजेस के बारे में बात करते हैं तो चैलेंजेस हो गए जैसे कि यहाँ पे आप कह सकते हैं ये लोग कॉम्प्रिहेंसिव फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो कि 18 साल का है वो साइन हुआ है, और साइन आप कह सकते हैं पूरा एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट है जिसको साइन करा गया है। यहाँ पे दोस्तों लिमिटेड प्रोग्रेस हमें देखने को मिलती है क्योंकि काफ़ी सारे आप कह सकते हैं जैसे कनेक्टिविटी हो गया उसमें काफ़ी लिमिटेड प्रोग्रेस है। अगर एडॉप्शन हुआ है दोस्तों master plan for connectivity support का बाय एशियन डेवलपमेंट बैंक, उसके बावजूद यहाँ पे जो कनेक्टिविटी है उसमें काफ़ी कम प्रोग्रेस हमें देखने को मिली है। जो मूवमेंट है दोस्तों towards establish establishing BIMSTEC development fund, ये भी आप कह सकते हैं काफ़ी कम हमें देखने को मिला है, क्योंकि दोस्तों जितने भी देश आप कह सकते हैं इसके अंदर आते हैं वो इतने हाई फाई देश नहीं हैं। ओके, सभी यहाँ पे आप कह सकते हैं छोटे देश हैं और ग्रो कर रहे हैं खुद में ही। ओके, तो आप लोग को ये बात भी पता लग रही होगी इससे। ओके, अगर दोस्तों हम लोग बिम्स्टेक के बारे में बात करते हैं तो ये एक एफर्ट है, एक आप कह सकते हैं यहाँ पे इंटीग्रेशन है आ, आप कह सकते हैं इन सभी कंट्रीज़ का, और इन्हें फॉर्म करा गया 1997 के अंदर। यहाँ पे ओरिजिनली जो Bangladesh है दोस्तों, Bangladesh, India और Myanmar थे, और उसके बाद यहाँ पे आप कह सकते हैं जो Thailand, आ, उसके बाद आप कह सकते हैं Myanmar, Nepal, Bhutan ने बाद में ज्वाइन करा। ओके, स्टार्टिंग में Bangladesh, India, Sri Lanka और Thailand थे और फिर बाद में इन तीनों ने ज्वाइन करा। बिम्स्टेक के अंदर दोस्तों पांच कंट्रीज आती हैं फ्रॉम साउथ एशिया और दो आती हैं एशियन से, और एक पूरा ब्रिज बनता है ये साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया का। इसके अंदर दोस्तों यहाँ पे जितनी मेजर कंट्रीज़ हैं साउथ एशिया की, जिसमें आपकी मालदीव, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ये छोड़ के सबकी सब यहाँ पे आप कह सकते हैं हमें देखने को मिलती हैं। आखिर ये जो रीज़न है ये क्यों मैटर करता है, ये साउथ आप कह सकते हैं जो साउथ ईस्ट और साउथ एशिया जो है वो क्यों मैटर करता है। सबसे पहली बात दोस्तों कि जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन है उसका वन फिफ्थ ट्वेंटी टू परसेंट जो है वो हमें यहाँ देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों कंबाइंड की जो इनकी जीडीपी है वो 2.7 ट्रिलियन के हमें देखने को मिलती है। और दोस्तों जो बे है ये यहाँ पे अनटैप्ड नेचुरल रिसोर्स का भी आप कह सकते हैं बहुत बड़ा जगह है जहाँ पे हम लोग रिसोर्स वगैरह देखने को मिलती है हमें। और जो वन फोर्थ यहाँ पे वर्ल्ड का ट्रेडेड गुड्स है वो भी यहाँ पे आप कह सकते हैं बे ऑफ बंगाल से ही क्रॉस होता है हर साल, मतलब कि जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी होता है तो दोस्तों उसी एरिया से होता है जो आप कह सकते हैं बे ऑफ बंगाल वाला है। अब आप लोग देख सकते हैं कि उस पूरे ही बे में आप कह सकते हैं जब इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं तो इसीलिए वो जगह इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। और ये जो सात देश हैं दोस्तों, ये सात देश आप कह सकते हैं उसके चारों तरफ आते हैं। बिम्स्टेक भारत के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए दोस्तों अभी पूरे रीजन के अंदर हमारे पास सबसे बड़ी जो इकोनॉमी है ये देखने को मिलती है। बिम्स्टेक ना ही केवल कनेक्ट करता है साउथ और साउथ ईस्ट एशिया को, पर उसके साथ साथ ये यहाँ पे काफ़ी बड़ी इकोलॉजीज लेके आता है ग्रेट हिमालयाज और बे ऑफ बंगाल के लिए। India के लिए दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं एक नेचुरल प्लेटफॉर्म है जो कि फुलफिल करता है हमारे की फॉरेन पॉलिसी की प्रायोरिटीज़ को, जिसके अंदर हो गया आपके नेबरहुड फर्स्ट और एक्ट फर्स्ट वाली।
न्यू दिल्ली जो है दोस्तों, एक रीज़न ये भी है हमारे एंगेजमेंट का, क्योंकि काफ़ी वास्ट पोटेंशियल है अगर हम लोग यहाँ पे इसकी कनेक्टिविटी को अनलॉक कर देते हैं तब। लगभग 300 मिलियन लोग जो हैं दोस्तों, या फिर आप कह सकते हैं भारत में आप कह सकते हैं रफली एक क्वार्टर जो India की पॉपुलेशन है वो यहाँ पे चार जो कोस्टल स्टेट हैं उनके पास रहती हैं, जैसे कि आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तमिलनाडु और वेस्ट बंगाल में ही। तो उस जगह के जो लोग हैं उनके लिए भी ये जगह इंपॉर्टेंट हो जाती है। स्ट्रैटेजिक पर्सपेक्टिव से बात करें तो बे ऑफ बंगाल जो है दोस्तों, ये काफ़ी बड़ा फनल हमें देखने को मिलता है मलाका स्ट्रेट से, और ये काफ़ी बड़ा इमर्ज भी होकर आता है threat for increasing assertive China maintain किया जा सके हमें कोई भी एक एक्सेस रूट है जो कि भारत से होकर निकलता है, इंडियन ओशन से होकर निकलता है। ओके, तो दोस्तों आपको और बताऊं मैं कि जो चाइना है उसकी भी माउंट असर्टिव एक्टिविटी है बे ऑफ बंगाल रीजन के अंदर, और उसके साथ हम लोग यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हैं अपने सबमरीन मूवमेंट को। जो शिप है दोस्तों ये विजिट कर सकती है इंडियन ओशन के अंदर। India का इंटरेस्ट जो है दोस्तों कंसोलिडेट कर सकता है अपने इंटरनल एंगेजमेंट को अमंग BIMSTEC countries, और उस हिसाब से दोस्तों हम लोग आप कह सकते हैं उस रीजन में सबसे पावरफुल बन के निकल सकते हैं। Not in the sense of powerful, पर मैं ये कहूँ कि वो रीजन ही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन के आता है। ओके दोस्तों, तो आई होप कि आपको जो है चीज़ें अब क्लियर होगी होंगी कि आखिर किस तरीके से बिम्स्टेक इंपॉर्टेंट है और क्या बातें आपको पता होनी चाहिए। अगर दोस्तों अभी आपको कोई डाउट है तो उसको ज़रूर क्लियर कीजिएगा हमसे। ओके, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.